नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Medical Jankari में। आज इस video में आपको बताने वाला हूं दोस्तों 10 antibiotics के यूज़ के बारे में, साथ में उनके किस प्रकार से काम करते हैं, सारी जानकारी देंगे इसी video में। तो video को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पर नए हो आप तो चैनल को subscribe ज़रूर करें और video अच्छा लगा तो video को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। दोस्तों इस टॉपिक पर मैं ऑलरेडी एक video बना चुका हूँ जिसमें मैंने 10 antibiotics के आपको uses बताए हैं, तो आप वो video ज़रूर देखिएगा दोस्तों। उनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा या फिर आई बटन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा दोस्तों। और जो भी मैं antibiotic इस video में बताने वाला हूँ उसके लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो एक बार ज़रूर से ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। तो बात कर लेते हैं, पहला antibiotic जो हमने इस video में रखा है वो है tetracycline, जिसको आप लोग जानते होंगे, जो ब्रांड नेम से आता है आपका एवर्ट ब्रांड नेम से आता है, जिसका रेस्टिसिलिन के नाम से, और ढाई सौ एम जी और पाँच सौ एम जी में ईजिली मिल जाएगा, जिसका कीमत 15 से 30 रुपये तक के देखने को मिल जाता है ढाई सौ और पाँच सौ एम जी का। ये आपको इजीली मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा। ये दोस्तों एक ड्रग्स जो होता है ये एंटीबैक्टीरियल ड्रग्स के रूप में कार्य करता है और काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। और tetracycline का फर्स्ट क्लास का ये ड्रग्स देखने को मिल जाता है। इसके uses की बात करते हैं तो कई जीवाणुनाशक यानी एंटीबैक्टीरियल को ख़त्म करने के लिए, बैक्टीरिया को ख़त्म करने के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होता है। साथ में क्या क्या यूज़ होते हैं इसके, जैसे कि सिफिलिस डिजीज़ होता है, ये यौन संचारित रोग हो जाता है, इसको उपदंश भी कहा जाता है। साथ में क्लैमाइडिया जो प्राइवेटाइजेशन वगैरह की होता है, कोई इन्फेक्शन ही होता है ये एक तरीके का, ट्रैकोमा हो गया, नवजात शिशु का नेत्र शोथ यानी आंखों में सूजन वगैरह आना, हैज़ा हो जाना, प्लेग रोग होना, fever infection, RTI infection, UTI के इन्फेक्शन के लिए, और ज़्यादातर इसको आंतों का इन्फेक्शन हो गया आपका, यूटीआई का इन्फेक्शन जैसे मैंने आपको बता दिया, साथ में स्किन का इन्फेक्शन, स्किन में खुजली दाने वगैरह होना, और आंतों के इन्फेक्शन जैसे कि हो जाता है, और एनिमल्स के जो द्वारा फैलने वाला इन्फेक्शन में भी इसको यूज़ किया जाता है, जैसे टिक्स हो गया, जूँ हो गया, घुन आदि जो एनिमल से ह्यूमंस में फैलते हैं तो उन कंडीशन को भी दूर करने में इसका यूज़ किया जाता है। दूसरा antibiotic जो रखा है वो Ofloxacin है, 200 हंड्रेड एम जी में मिल जाता है, हंड्रेड एम जी में मिल जाता है। इसका जो टॉप ब्रांड है वो ओफ्लॉक्स आता है और जेनफ्लॉक्स आता है। ओफ्लॉक्स आपको सिप्ला का मिल जाता है, जेनफ्लॉक्स मैनकाइंड फार्मा का मिल जाता है। लगभग 40 से 50 रुपए की इसकी कीमत देखने को मिलती है आपको 10 टैबलेट्स के। ये एथिकल ब्रांड है जो मैं आपको बता रहा हूँ, सारे के सारे एथिकल ब्रांड ही आपको बताऊँगा इस video में। ये क्लोरोक्विनोलोन का ड्रग्स होता है जो gram negative and gram positive दोनों प्रकार के बैक्टीरिया इन्फेक्शन को दूर करने के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होता है। Uses की बात करते हैं तो यूटीआई का इन्फेक्शन, आरटीआई का इन्फेक्शन, जननांगों में संक्रमण होना, उदर आंतर संक्रमण यानी पेट के आंतों में इन्फेक्शन हो जाना, नॉर्मल फ्लू कोल्ड हो रहा है या फिर बुखार आ रहा है तो उन कंडीशन में भी इसको दिया जा सकता है। स्किन का इन्फेक्शन हो जाए, गनोरिया डिजीज़ हो जाता है जो यौन संचारित रोग होता है। सारे के सारे जो antibiotics मैं आपको बता रहा हूँ इनका मैंने अलग से भी अलग से अच्छे से video भी आपको बनाया हुआ हो, उनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार ज़रूर से ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। तीसरा antibiotic की बात करते हैं तो क्लोट्रिमाजोल, जिसको आप डीएस के नाम से या सेप्ट्रान डीएस के नाम से भी जानते होंगे। ज़्यादातर लोग इसको घाव को भरने में यूज़ करते हैं। इसका कीमत लगभग आपको 20 से 30 रुपये के तकरीबन देखने को मिल जाता है, जो 10 रुपये का अवेलेबल हो जाता है। दोस्तों डीएस के नाम से ज़्यादातर ये मिल जाती है। ये कॉम्बिनेशन में होता है वैसे, जो ज़्यादातर लोग घाव को सुखाने के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन इसके और भी यूज़ होते हैं। यूटीआई का इन्फेक्शन हो गया, सुजाक हो गया, ब्लड इन्फेक्शन हो गया आपका, ब्रोंकाइटिस हो गया जो खांसी वगैरह हो जाती है, गले में दर्द होना, निमोनिया होना, लंग्स का इन्फेक्शन हो गया, टाइफाइड फीवर हो गया आपका, डायरिया हो गया, डिसेंट्री हो गया आपका, खांसी आदि जैसे बैक्टीरिया इन्फेक्शन के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है। चौथा antibiotic है जो काफ़ी ज़्यादा सस्ता भी है और बहुत अच्छा भी है, मेट्रोनिडाजोल जो आता है, metrogyl 400 या फ्लैजिल 400 के नाम से आपको मेडिकल स्टोर में आसानी से उपलब्ध हो जाती है। लगभग 20 रुपए की आपको 20 गोली आसानी से मिल जाती है और मेडिकल स्टोर में सबसे सस्ती दवाई शायद antibiotic के रूप में आप इसी को यूज़ कर पाएंगे और बहुत अच्छा होता है। दोस्तों ये antibiotic एंड एंटी प्रोटोजोल जो इन्फेक्शन होता है दोनों प्रकार के बैक्टीरिया इन्फेक्शन में काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होते हैं। ज़्यादातर इसको स्टमक के इन्फेक्शन के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे कि आपका डायरिया होना, पेट दर्द होना, पेट में गैस बनना, चुभन होना, वॉर्म के लिए यानी कीड़ों के लिए, पेट के कीड़ों के लिए इसको यूज़ किया जाता है। ट्रैच माउथ हो गया, और जैसे इसी प्रकार कंडीशन अगर पेट से रिलेटेड कोई भी कंडीशन हो रही है तो आप मेट्रोजिल का 400 का आसानी से यूज़ कर सकते हैं। ये आपको 200 mg में भी मिल जाती है दोस्तों। पांचों antibiotic की बात करते हैं तो roxithromycin, ये आपको डेढ़ सौ एम जी में ज़्यादातर मिल जाती है। roxithromycin दोस्तों जैसे एजिथ्रोमाइसिन है, erythromycin है, तो उसी प्रकार के संवर्ग के साथ देखने को मिल जाते हैं। मैक्रोलाइड antibiotics ये देखने को मिल जाते हैं। ये ग्राम नेगेटिव पॉजिटिव दोनों प्रकार के बैक्टीरिया इन्फेक्शन में यूज़ किया जाता है। इसका मुख्य यूज़ दोस्तों आपका आरटीआई इन्फेक्शन यानी गले में इन्फेक्शन होना, खांसी होना, ब्रोंकाइटिस होना, लंग इन्फेक्शन हो गया, खांसी ज़्यादातर इसको यूज़ किया जाता है। साथ में टॉन्सिल हो गया, गले में सूजन आ रही है, और साथ में आपका यूटीआई का इन्फेक्शन यानी यूरिन में पेशाब में जलन होना, पेशाब में दर्द होना, पेशाब में पीलापन आना, निमोनिया हो गया, साइनस जैसी कंडीशन में इसको यूज़ किया जाता है। इसका ब्रांड नेम आता है टॉप जो आता है रॉक्सीबिड के नाम से आपको मिल जाएगा दोस्तों। काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल antibiotic होता है। छठवां antibiotic की बात करते हैं तो doxycycline, इसके बारे में शायद ही मैंने तीन चार video video चैनल पर अपने बना रखे होंगे, सारे वीडियोस आप देख सकते हैं। इसका यूज़ बहुत ज़्यादा किया जा रहा था आपके कोविड के समय में, काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। ये दोस्तों एक tetracycline का ही वर्ग होता है जो आपको ब्रांड नेम से डॉक्सी वन के नाम से मिल जाता है, जो एथिकल आता है जिसको आप ले सकते हैं, और टेट्राडेक्स के नाम से रेनबैक्सी फार्मा का मिल जाता है। उपयोग की बात करते हैं तो स्किन का इन्फेक्शन हो गया आपका, डायरिया हो गया, हैज़ा हो गया, यूटीआई इन्फेक्शन, आरटीआई इन्फेक्शन, सांस लेने में दिक्कत होती है या प्लेग हो गया, स्किन का इन्फेक्शन जैसी कंडीशनों में doxycycline को यूज़ किया जाता है। इसके बारे में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से video बना चुका हूँ। और साथ में ये महिलाओं के जैसे कि आपका हो गया वाइट डिस्चार्जिंग प्रॉब्लम हो गया, विजाइना इन्फेक्शन हो गया, तो इन कंडीशन में भी बहुत ज़्यादा एक्ने पिंपल्स के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जा सकता है दोस्तों। नेक्स्ट एंटीबायोटिक है आपका सातवां एंटीबायोटिक जो है आपका erythromycin. erythromycin भी एक क्लेमाइडिया एंटीबायोटिक है जिसके बारे में ऑलरेडी बता चुका हूँ, सॉरी माइक्रोलाइड एंटीबायोटिक है जो आपको जैसे मैंने आपको बताया था पहले, जो erythromycin, एजिथ्रोमाइसिन, क्लेरिथ्रोमाइसिन, जो माइसिन हो जाएगा वो मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक के अंतर्गत आता है। ज़्यादातर ये थ्रोट के इन्फेक्शन के लिए, स्किन का इन्फेक्शन के लिए, आरटीआई जो रेस्पिरेटरी सिस्टम के रिलेटिव अगर आपको कोई भी इन्फेक्शन हो रहा है तो आप इन एंटीबायोटिक का यूज़ कर सकते हैं। निमोनिया, घाव को सुखाने में, सूजा या गनोरिया जिसको कहते हैं, सिफिलिस, उपदंश जो डिजीज़ होता है उसको इसमें यूज़ किया जाता है erythromycin को। इसका ब्रांड नेम आपको मिल जाता है एल्ट्रोमाइसिन, एलम्बिक फार्मा का आता है जो एथिकल होता है दोस्तों। नेक्स्ट एंटीबायोटिक है टिंडाजोल। टिनिडाजोल जो आता है आपका सिप्रोफ्लॉक्सिन के साथ आता है, नॉरफ्लॉक्सिन के साथ आता है, ज़्यादातर ये कॉम्बिनेशन में ही देखने को मिलता है। ये एंटीबायोटिक होता है दोस्तों एक एंटीबैक्टीरियल होता है और एंटी प्रोटोजोआ होता है, यानी पेट के इन्फेक्शन में बस ज़्यादातर इसको यूज़ किया जाता है, लेकिन आप इसको बैक्टीरियल इन्फेक्शन के तौर पर भी आसानी से यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आपका स्टमक इन्फेक्शन में यूज़ कर सकते हैं, लूज मोशन हो गया, दस्त हो रहे हैं, उल्टी हो रही है, पेचिस हो रहे हैं, आप पेट से रिलेटिव अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा है, साथ में यूटीआई का इन्फेक्शन हो रहा है, पेशाब में जलन हो रही है या फिर कहीं घाव भरने के लिए भी इसका ज़्यादा यूज़ किया जा सकता है, लेकिन मुख्य यूज़ को स्टमक के प्रॉब्लम्स के लिए यूज़ किया जाता है, जिसको एमबीएसिस कहा जाता है, जो मतलब गंदे पानी की वजह से आपको कोई पेट में डायरिया हो गया, हैज़ा हो गया, तो उन कंडीशन में इसको टिंडाजोल यूज़ किया जा सकता है। नेक्स्ट एंटीबायोटिक की बात करते हैं तो लिंकोमाइसिन, आपने इसके बारे में काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है, जो लाइनेक्स के नाम से मिल जाता है आपको, और लिंक के नाम से इसका इंजेक्शन, ऑइंटमेंट, जेल वगैरह ईजिली अवेलेबल हो जाता है, जो काफ़ी ज़्यादा पुराना एंटीबायोटिक और काफ़ी अच्छा एंटीबायोटिक देखने को मिल जाता है। इसका यूज़ होता है, ये भी दोस्तों एक मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक है जो मैंने बता बताया था आपको, एजिथ्रोमाइसिन, लिंकोमाइसिन, erythromycin, जो माइसिन आ जाता है वो मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक के अंतर्गत देखने को मिल जाता है। इसका यूज़ निमोनिया हो गया, आरटीआई इन्फेक्शन हो गया, अस्थि शोथ वगैरह हो जाता है, हार्ट इन्फेक्शन हो गया, फीवर हो कंडीशन हो गया, कोल्ड फ्लू कंडीशन में भी खांसी के लिए, बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए आसानी से इसका यूज़ किया जा सकता है। सारे के सारे antibiotics के मैं एक अलग सा वीडियो बना चुका हूँ पर एंटीबायोटिक के, तो वो वीडियोस आपको ज़रूर देखनी चाहिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इजीली मिल जाएगा। दसवां एंटीबायोटिक और लास्ट antibiotics की बात करते हैं तो ये आता है सिप्लेक्सिन के नाम से आपको मिल जाता है, जो आपको सिफाडेक्स के नाम से और फैक्सिन के नाम से काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल एंटीबायोटिक होता है, जो जीएसके का होता है फैक्सिन के नाम से, और सिप्लेक्सिन के नाम से आपको मिल जाता है सिप्ला जैसे कंडीशन में देखने को मिल जाता है। यूजेस की बात करते हैं तो आरटीआई के इन्फेक्शन के लिए इसको बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, यानी थ्रोट के इन्फेक्शन में हो गया आपका, गले के इन्फेक्शन में, टॉन्सिल के लिए, खांसी के लिए, लंग्स का इन्फेक्शन हो गया, बहुत ज़्यादा पुरानी ब्रोंकाइटिस हो गया, साथ में निमोनिया के लिए हो गया, मसूड़ों में सूजन आ जाती है, मूत्र जननांग संक्रमण, यूटीआई का इन्फेक्शन होना, उपदंश, सूजाक जो यौन संचारित रोग होते हैं।
साथ में स्किन का इन्फेक्शन के लिए भी इस antibiotics का यूज़ किए जा सकते हैं। तो दोस्तों ये थे कुछ 10 मुख्य antibiotic जो काफ़ी ज़्यादा जनरली हर मेडिकल स्टोर में आपको मिल जाते हैं और काफ़ी ज़्यादा कामगार की साबित हो सकते हैं आपको। तो जो पहले का हमने antibiotics वीडियो बनाया है तो वो वीडियोस आपको ज़रूर से ज़रूर देखना चाहिए। आजकल जो वीडियोस आ रही है हमारी वो सारे मेडिकल से रिलेटिव आ रही है, antibiotic से रिलेटिव आ रही है, तो ज़रूर से ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिए हैं सारे वीडियोज़ को एक बार ज़रूर से ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो आप तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। कोई डाउट रहेगा तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं, अपने टॉपिक कमेंट करके ज़रूर बताएगा और वीडियो कैसी लगी वो कमेंट तो ज़रूर से ज़रूर कर लीजिएगा दोस्तों, और वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें, शेयर भी कर लीजिएगा दोस्तों। तो मिलता है नए वीडियो में। Okay bye, tata and thank you for watching.